हेलो फ्रेंड, आप देख सकते हैं हमने बनाया है dahi vada, एकदम मुलायम सॉफ्ट, मुंह में खुल जाने वाला, एकदम मलाई की तरह। अगर आप इस तरीके से एक बार रस दही बड़े बनाएंगे तो आप dahi vada बनाने का सारा तरीका भूल जाएंगे। बिना गैस जलाए, बिना ऑयल डाले ये बन सकता है एकदम। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, welcome to sana vlog। तो आज की सना आपके लिए रेसिपी लाई है, चलिए बनाते हैं वो रेसिपी को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने एक बाउल ले लिया है और उसमें मैंने एक चम्मच जीरा ऐड किया है, एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, एक चम्मच धनिया पाउडर है, एक चम्मच चाट मसाला है, स्वाद अनुसार नमक है। ये सबको हमको अच्छे से मिला लेना है। आप देख सकते हैं सारा हमारा मसाला ये मिल गया है। इसको मैं ऊपर से दही बड़े पे डालने के लिए मैंने बनाया है। अब हम इसको साइड में रख दे रहे हैं। और एक मिक्सर जार लेना है फ्रेंड। मिक्सर जार लेने के बाद इसमें थोड़ा सा एक इंच अदरक का टुकड़ा और हम हरा टमाटर लेंगे ताकि इससे चटनी का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। दो तीन चार कली लहसुन की है, दो मिर्चा है और धनिया को अच्छे से ऐड कर देना है। इसमें चार पांच आइस क्यूब डालना है। इसके डालने से फ्रेंड ये फ़ायदा होगा, हमारी चटनी काली नहीं होगी। नमक स्वाद अनुसार, इससे हमारी चटनी एकदम हरी हरी खिली खिली रहेगी। तो ये देखिए हमारी चटनी अच्छे से पीस पिस गई है। एक बाउल में मैं निकाल कर आपको दिखा रही हूँ उसका कलर। ये अगर ऐसे आप पीसेंगे तो ऐसे ही इसका हरा हरा कलर रहेगा। खाने में भी एकदम ज़बरदस्त, एकदम स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। तो फ्रेंड ये हमने पाँच छः आलू लिए हैं, अच्छे से उबले हुए हैं। इसको अच्छे से मैं छिलका उतार लिया है। इसको मैश कर लेना है। इसमें ड्राई फ्रूट थोड़ा ऐड कर देना है। मैंने थोड़ा काजू लिया है, किशमिश है, इसमें ऐड कर देना है। एक चम्मच इसमें चाट मसाला जाएगा और एक एक चम्मच इसमें ग्रीन चिली, रेड चिली डालना है, सॉरी। डालने के बाद इसमें फ्रेंड रेड चिली और चाट मसाला ज़्यादा डालना है ताकि हमारा मसाला चटपटा हो। और धनिया पाउडर मैंने एक चम्मच ऐड किया है इसमें और नमक थोड़ा सा स्वाद अनुसार। तो फ्रेंड इसको अच्छे से मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं सारे नीचे ऊपर करके हमें मसाला एकदम चटपटा इसका बनाना है। स्टफिंग इसकी जो हमें ब्रेड में इसको डाल के बनाना है। तो ये देखिए हमारे सारा मैंने मिला दिया मसाला। अब हम इसको साइड में रख देते हैं। अब हम फ्रेंड एक बाउल लेंगे, उसमें तीन से लेके चार चम्मच हमें दही ऐड करना है। तो आप देख सकते हैं दही डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हम नमक ऐड करेंगे हल्का सा, और इसमें पानी डाल के इसको अच्छे से मेल्ट करना है, मिला लेना है ताकि इसका अच्छा सा खट्टा पानी बन जाए। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा सा बन गया है ये। अब हम ब्रेड की स्लाइस ले ले रहे हैं। आपको जितनी लेने हैं पाँच छः, आप जितना भी ले लीजिए, जितना आपको बनाना है। तो आपको कोई सेप, आप कोई कटोरी ले लीजिए या ढक्कन ले लीजिए। तो ये दीजिए मैं अच्छे से एक ढक्कन लिया है, इससे काफ़ी अच्छे से सेप निकल के बाहर आ जाएगा, हमारा ब्राउन भाग निकल जाएगा साइड से।
ये देखिए कितना बढ़िया सा ज़बरदस्त एकदम कटा हुआ है इसका शेप। जैसे मैं आपको दूसरा करके भी दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, ऐसे इसको भी हमें निकाल लेना है। ऐसे हमें निकालना नहीं पड़ेगा ब्राउन भाग, और इसको हमें ज़ाया नहीं होना देना है। इसका हम कुछ भी बना सकते हैं ब्राउन भाग का। इसका हम पोहा भी बना सकते हैं। ये देखिए हमारा सारा निकल गया है। मैंने सारा निकाल के इसको साइड में रख देना है। तो फ्रेंड ये हमारी दही है, इसको अच्छे से मैंने मेल्ट कर लिया था। इसमें चीनी मैंने ऐड किया है, थोड़ा सा नमक, ताकि खट्टा मीठा हमारा स्वाद फ्लेवर आए दही बड़ा में। तो इसको दही, इसको फ्रिज में मैंने रखा था ठंडा होने के लिए। और ये हमारा अब आलू वाला मसाला है, स्टफिंग वाला। तो इसको हमें इसका बॉल बना लेना है। आपको जितनी बनाना है आप उतना बना लीजिए। तो ये देखिए मैंने इतना बनाया है, आप इसको फिर अलग उठा के रख भी सकते हैं फ्रिज में, जब आपका मन करे तो आप इसको खा सकते हैं। ये इंस्टेंट आप बनाने वाला दही बड़ा है। तो फ्रेंड इसको ये ब्रेड को लेके इसमें डिप करना है। डिप करने के बाद इसका अच्छे से पानी निकाल देना है। ऐसे एकदम सॉफ्ट, एकदम मुलायम मलाई की तरह बनेगा। इसमें बॉल्स डाल के इसको अच्छे से बॉल की तरह बना लेना है। आप इसको चिपटा भी कर सकते हैं या आप, आप इसको गोल भी शेप दे सकते हैं। ऐसे करके मैं आपको दूसरा भी दिखा रही हूँ। इसमें डिप करना है पानी में। करने के बाद फ्रेंड इसको अच्छे से निकाल के निचोड़ के इसमें बॉल डाल के इसका बॉल तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड ये दही बड़ा इतना ज़बरदस्त बनता है, आपका अगर तुरंत मन करे तो आप बना सकते हैं, मेहमान पकड़ ही नहीं पाएंगे कि आपने इसको इंस्टेंट जल्दी बनाया है और वो भी कम समय में। तो ये देखिए मैंने सारा बॉल तैयार कर लिया है ब्रेड का, डाल के दही बड़ा का। अब हम इस पर दही डालेंगे। तो दही में मैंने आपसे बताया था चीनी और मैंने नमक मेल्ट करके रखा है, इससे खट्टा मीठा स्वाद आएगा। तो ऐसे हम पूरा कर रहे हैं, ऐसे एकदम क्रीमी हमारा दही बन गया है, थोड़ा सा भी इसमें वो नहीं है। तो ये देखिए सारा इसमें मिला देना है। तो फ्रेंड अगर आप ये बनाएंगे तो कोई जान ही नहीं पाएगा क्या आपने इसको इंस्टेंट जल्दी बनाया है। और ये खाने में भी लाजवाब होता है, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट कि पूछिए मत। इसमें मीठी चटनी आप मिला दीजिए, ऊपर से गार्निश कर दीजिए। तो ये देख सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपने इसको बनाएंगे तो सारा दही बड़ा के बनाने का तरीका भूल जाएंगे। और इसको हरी वाली चटनी आपको इसमें डाल लगा देना है, इससे इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं जो हमारा मसाला मैंने आप बनाया था, स्प्रिंकल कर दीजिए इस पर, काफ़ी अच्छा इसका खट्टा मीठा स्वाद आएगा।
तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने सारा इसमें ऐड कर दिया है। अगर आपके पास भजिया है तो आप भजिया डाल दीजिए, अगर अनारदाने हैं तो वो भी डाल दीजिए। मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ कितना अच्छा बन के हमारा ज़बरदस्त dahi vada, Instant dahi vada तैयार हुआ है, ब्रेड का dahi vada. अगर आप एक बार फ्रेंड बना लेंगे तो आप बार बार बनाएंगे, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो आपको हमारे ब्रेड का dahi vada की रेसिपी कैसी लगी, इंशाल्लाह आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो आप देख सकते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much. अल्लाह।